Use of yet to, having to, able to, likely to, about to, able to, going to, about to, would to, use to, had to, ऐसे कई सारे शब्द हैं जो spoken English में काफी ज्यादा प्रयोग होते हैं। तो इस वीडियो में इन सभी शब्दों का प्रयोग सीखेंगे। Use of likely to, likely to का मतलब है संभावना है, मतलब कोई काम करने की पॉसिबिलिटी है। Subject is am are plus likely to plus V one plus object. Ramesh के आने की संभावना है, Ramesh is likely to come, Ramesh के आने की संभावना है। अगर इसे दूसरे तरीके से बनाया जाए तो ऐसे बना सकते हैं कि रमेश मे कम, रमेश में कम, रमेश के आने की संभावना है। मॉडल वर्ब से बना सकते हैं मे का प्रयोग संभावना बताने के लिए। उन लोगों को मैच जीतने की संभावना है, they are likely to win the match, या फिर they may win the match. मतलब जहां पर आप प्रयोग कर रहे हैं आर likely to, इसके जगह पर सिर्फ मे प्रयोग करने से इसका मीनिंग दे देगा, संभावना बता देगा। Yet to be और इसका मतलब है कोई काम करना बाकी है। यहाँ पर सबसे पहले ऑब्जेक्ट आएगा, जो नाउन या प्रोनाउन दोनों में से कोई भी आ सकता है। Is am are plus yet to be, इसके बाद वी थ्री आएगा। इससे गो आना रहेगा तो गोन आएगा, अगर स्पीक आना रहेगा तो स्पोकन आएगा, इस तरह से आएगा। कमरा साफ किया जाना बाकी है, जैसे बोलते हैं कि कोई काम किया जाना बाकी है, वो काम करना बाकी है, तो सेंटेंस में बोलते हैं कि the room is yet to be cleaned, कमरा साफ किया जाना बाकी है। इस गली का रोड बनाया जाना बाकी है, the road of this street is yet to be built. Be के बाद बिल्ट वी थ्री है, बी के बाद क्लीन्ड ये भी वी थ्री है। Having to और इसका मतलब है कोई काम करना पड़ता है। Subject is am are plus having to plus V one plus object. अब ये स्ट्रक्चर जो है इससे आप सेंटेंसेस विदाउट हेजिटेशन आप बना सकते हैं, कोई भी गलती होने की कोई चांस नहीं है, बहुत ही इजी तरीके से आप सेंटेंस बना सकते हैं। हम लोगों को धूप में काम करना पड़ रहा है, तो यहाँ पर देखिए कोई काम करना पड़ रहा है, आप उससे having to से बता सकते हैं, मतलब आप यहाँ पर बताते हैं कंपल्सन। देखिए सिचुएशन समझ लीजिए कि having to का प्रयोग कब करते हैं। कंपल्सन मतलब मजबूरी जब बताना हो, वो भी कंटिन्यू में, तो वहां पर आप having to प्रयोग करते हैं इस तरीके से।
इससे हम लोगों को धूप में काम करना पड़ रहा है। We are having to work in the sunlight, ऐसे बोलते हैं। रवि को खाना पकाना पड़ रहा है। Ravi is having to cook food, कोई काम करना पड़ रहा है। About to, about to का मतलब है कोई काम करना, करने वाला ही है या करने ही वाला है, दोनों तरीके से बोलते हैं। यहाँ पर आएगा सिंगुलर सब्जेक्ट, इसके बाद is about to V one plus object होगा। वो स्टेशन पहुँचने ही वाला है, वाला से पहले ही ही आ गया या वाला के बाद भी ही आता है। He is about to reach the station, वो स्टेशन पहुँचने ही वाला है। ट्रेन खुलने ही वाली है। The train is about to start, मतलब About to का प्रयोग आप तब करते हैं जब आप बताते हैं कि कोई काम होने की संभावना बहुत जल्दी ही होने वाली है, मतलब कोई काम होने की नियरिटी को आप बताते हैं, आप कोई काम जल्दी ही होने वाला है। Going to मतलब कोई काम करने जा रहा है। Subject is M R plus going to plus V one plus object. वो शादी करने जा रहा है, he is going to marry. अब यहाँ पर देखिए जो going to मैरी यहाँ पर लिखा हुआ है, मतलब ये कि यहाँ पर सिर्फ प्लानिंग हो रहा है, फिजिकली अभी जा नहीं रहा है, यहाँ पर प्लानिंग की बात हो रही है। आकाश बिजनेस करने जा रहा है, मतलब वो कहीं जा नहीं रहा है, वो प्लानिंग कर रहा है, बिजनेस करने की प्लान कर रहा है। तो Akash is about to, sorry Akash is going to do a business, ऐसे बोल सकते हैं। आकाश इज गोइंग, आकाश जा रहा है, टू डू करने के लिए, अ बिजनेस एक व्यापार। Is able to मतलब है कोई काम करने के योग्य है। Subject is able to plus V one plus object होगा, जिससे वो इस काम को करने के योग्य है। योग्य है या फिर आप कहें तो आप कह सकते हैं कि समर्थ हैं कोई काम करने के, या फिर आप कहें तो कोई काम करने के सक्षम है। इस प्रकार से कोई काम करने के सक्षम है, उस तरीके से भी आप बोल सकते हैं। तो यहाँ पर है वो इस काम करने के योग्य है। He is able to do this work, मतलब इस काम, दिस वर्क। अमन अंग्रेजी में बात करने के योग्य है because he knows how to speak English. तो Aman is able to talk in English. यहाँ पर आप सेंटेंसेस बड़े ही इजी वे में आप बना सकते हैं और आप प्रैक्टिस कर सकते हैं कि कोई काम करने के योग्य है, किसी की कैपेसिटी बताना हो तो आप able to से बना सकते हैं। अगर आप इससे दूसरे तरीके से चाहें तो आप यहाँ पर ऐसे बोल सकते हैं he can talk in English. He can talk in English, वो अंग्रेजी में बात कर सकता है क्योंकि इसके पास कैपेसिटी है, तो उसके पास नॉलेज है।
आगे वुड लाइक टू, और इसका मतलब है कोई काम करना चाहूंगा। जैसे आप बोलते हैं कि मैं चाय पीना चाहूंगा, जब आप ग्रुप में होते हैं तो आप बोलते हैं ना कि मैं चाय पीना चाहूंगा, मैं बर्गर खाना चाहूंगा, मैं वहां घूमना चाहूंगा, तो आप अपना पसंदीदा चीजों को आप बताते हैं। तो यहाँ पर मैं चाय पीना चाहूंगा, I would like to take a tea, I would like to take a tea, मैं चाय पीना चाहूंगा। सुमन उससे मिलना चाहेगा, Suman would like to meet him, तो ऐसे बोल सकते हैं। अब वर able to मतलब योग्य थे, ये बताते हैं पास्ट में, और प्लुरल सब्जेक्ट के साथ were able to V one object होगा। वे लोग कार खरीदने के योग्य थे, पास्ट की बातें हैं, तो they were able to buy a car. तुम लोग उससे पीटने के योग्य था, you were able to beat him. वो अब्यूज कर रहा था लेकिन तुम लोगों ने पीटा नहीं, तुम लोग पीटने के योग्य था, सक्षम था, कैपेसिटी था तुम लोगों के पास, लेकिन तुम लोगों ने नहीं पीटा, ये पास्ट की बातें हैं। हैड टू मतलब कोई काम करना पड़ा या कोई काम करना पड़ता था, दोनों तरीके से आप बनाते हैं। और ये बताते हैं कंपल्सन, वो भी पास्ट की कंपल्सन है कि कोई काम करना पड़ता था या कोई काम करना पड़ा। जैसे आप बोलते हैं subject had to plus V one plus object. उसे पैसे देना पड़ा, he had to give money, उसे पैसे देना पड़ा। सुमन को फाइन देना पड़ा, Suman had to pay the fine. इस प्रकार से मुझे किसी तरह स्टेशन पहुंचना पड़ा, I had to reach the station somehow, तो यहाँ पर ऐसा आप प्रयोग कर सकते हैं। Was going to, was going to मतलब कोई काम करने जा रहा था। जैसे यहाँ पर आप बोलते हैं वो अंग्रेजी सीखने जा रहा था, he was going to learn English, कोई काम करने जा रहा था फिजिकली आप बोल सकते हैं। रोहित अपना व्यापार शुरू करने जा रहा था, तो Rohit was going to start his business. अब यहाँ पर है प्लानिंग कि कोई काम करने की प्लान हो रहा है, यहाँ पर अभी काम स्टार्ट नहीं हुआ बल्कि अभी प्लानिंग हो रहा है, ये प्लानिंग पास्ट में हो रहा था, ऐसा आप बोल सकते हैं। अब आगे समझते हैं use of am about to मतलब कोई काम करने ही वाला हूं। ऐसा बोलते हैं subject am about to V one object, मैं अंग्रेजी सीखने ही वाला हूं, मतलब कोई काम के होने की नियरिटी को आप बताते हैं कि कोई काम होने ही वाला है। I am about to learn English, मैं अंग्रेजी सीखने ही वाला हूं because the course is about to complete, ऐसा बोल सकते हैं। मैं उसे पैसे देने ही वाला हूं, I am about to give him money, तो कोई काम करने ही वाला हूं।
has to मतलब कोई काम करना है, इससे उसे घर पर रहना है। He has to live at house, कोई काम करना है। प्रिया को बच्चे की देखभाल करना है। Priya has to look after the children, कोई काम करना है। इससे क्या पता चलता है? इससे पता चलता है कि कोई काम करना जरूरी है। आप अर्जेंट को भी दिखा सकते हैं या कोई काम करने की मजबूरी है, आप वो भी दिखा सकते हैं। अब अगला शब्द है आर About to, मतलब कोई काम करने वाले ही हैं, जैसे वे लोग उसे पीटने ही वाले हैं क्योंकि वो बहुत अब्यूज कर रहा है, उल्टे सीधे बातें कर रहा है, तो वे लोग उसे पीटने ही वाले हैं। They are about to beat him. ऐसे बोलते हैं हम लोग अंग्रेजी में बात करने ही वाले हैं। We are about to talk in English. यहाँ पर ऐसे आप बात करते हैं, जो भी प्लुरल सब्जेक्ट होगा उसके साथ ही आप आर का प्रयोग करेंगे, चाहे वो नाउन रहे या प्रोनाउन रहे, सभी के साथ आर का प्रयोग होगा, लेकिन वो प्लुरल होना चाहिए। यूज्ड टू मतलब है आदि है। Subject is am are plus use to plus V four plus object. ध्यान रहे कि यूज टू के बाद अगर is am are was were will be आ रहा है, यूज टू के बाद वी फोर आता है। अगर यूज टू के बाद सीधा सब्जेक्ट आ रहा है, मतलब सब्जेक्ट के बाद अगर यूज टू आ रहा है तब तो इसके बाद वी वन आता है। अगर is am are was were ये हेल्पिंग वर्ब आ रहा है तो इसके बाद वी फोर आता है। वो शराब पीने का आदी है, he is use to drinking wine. वे लोग जुआ खेलने का आदी है, they are use to gambling. तो यहाँ पर इससे आप प्रयोग करते हैं। तो यूज टू के बाद आप प्रयोग करेंगे वी फोर जब इससे पहले is am are was were आ जाए। So guys, thanks for watching, that's all for today.